नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं शिवराज सिंह। भारत कोरोना वायरस की दूसरी भयंकर लहर का सामना कर रहा है। हालांकि कोरोना महामारी की रोकथाम के लिए देश में वैक्सीनेशन अभियान भी जारी है। अब विदेश से भी वैक्सीन मंगाई जा रही है। इसी कड़ी में भारत को रूस की बनाई Corona Vaccine Sputnik V की दूसरी खेप मिल गई है। उम्मीद है इस वैक्सीन की खुराक जल्द ही बाजार में मिलनी शुरू हो जाएगी, जिससे भारत में टीकाकरण की रफ्तार को ताकत मिलेगी। रूस द्वारा विकसित की गई स्पूतनिक वी वैक्सीन की दूसरी खेप आज हैदराबाद पहुंची। इस वैक्सीन की करीब 1.5 लाख खुराक की खेप भारत को मिली है। स्पुतनिक वैक्सीन के भारत पहुंचने के बाद रूसी राजदूत एन कुदाशेव ने इस वैक्सीन को रशियन इंडियन वैक्सीन का नाम दिया है। उन्होंने कहा कि रूसी वैक्सीन स्पूतनिक वी की प्रभावकारिता के पूरी दुनिया में चर्चे हैं। सभी अच्छी तरह से जानते हैं कि स्पूतनिक वी कोरोना के खिलाफ कितनी कारगर है।
As it has been repeatedly stated by the Russian Direct Investment Fund CEO, Mr. Kirill Dmitriev, Sputnik V is the Russian-Indian vaccine. We expect that its production in India will be gradually increased up to 850 million doses per year. Looking forward to further expanding our bilateral and multilateral cooperation with India to stop the pandemic. As we know, there are plans to introduce a single-dose vaccine soon in India, Sputnik Light. The efficacy of the Sputnik V is well known in the world. Back in Russia, it is being successfully used to vaccinate citizens, starting since the second half of 2020. Russian specialists declared that it is also effective against the new strains of COVID-19.
बता दें कि drug controller general of India ने इस वैक्सीन को इंपोर्ट करने के लिए डॉक्टर रेड्डीज लैब को मंजूरी दी है। भारत ने इसको इमरजेंसी के तौर पर इस्तेमाल की इजाज़त पहले ही दे दी है। माना जा रहा है कि रूस की ये वैक्सीन भारत में चल रहे टीकाकरण के तीसरे फेज में काफ़ी मदद करेगी और इससे कोरोना संक्रमण को रोकने में मदद मिलेगी। रूस से आई स्पूतनिक वी वैक्सीन की एक खुराक की कीमत करीब 996 रुपये रखी गई है। आने वाले दिनों में इस वैक्सीन का उत्पादन भारत में ही किया जाएगा। बता दें कि अभी भारत में दो वैक्सीन कोविशील्ड और कोवैक्सीन लगाई जा रही है। 15 मई तक देश भर में 18 करोड़ 22 लाख से ज़्यादा डोज लग चुके हैं। बीते दिन 17,33,000 से ज़्यादा टीके लगाए गए। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।